next question question says the nuclear आ में बताना है mark the correct statement पहला statement है the nuclear forces between two protons is always greater than the electromagnetic force between them तो एक काम करते हैं एक एक करके इंचारों statement को independently हम evaluate कर लेते हैं पहला statement है nuclear force between two protons is always greater than the electromagnetic force between them now यह statement 100% तब त्रू होएगी जब यह आपके दोनों प्रोटॉन जिनके हम बात करें वो एक फर्मी या उससे कम डिस्टेंस पर आपके नुकलियस के अंदर है इफ यह आउटसाइट तो यह स्टेटमेंट आपकी ट्रू नहीं होएगी उस चेस में आपका एलेक्रो मैंडिटिक फोस इलेक्टो मैं मच रिस हाइर देन दा नुक्नियर फोस आप्टरेक्शन नूंबर भी है इलेक्रो ट्रो मैडिय फोसेज तूट्विं तो प्राटॉन इस जफ्टो धिन्दा स्क्राइब और ग्रेविटेशनल फोर्स होता है जी एम वन एम टू डिवाड़ेड़ बाया स्क्राइब फॉर आप पर्टिकुलर डिस्टेंस किसी भी डिस्टेंस के लिए जब हम आज सेम लेके इसको कल्कुलेट करेंगे तो इसकी वेल्यू हमेशा ज्याद आएगी बिकॉ यह स्टेट्मेंट आपकी ट्रू हो जाएगी बिकॉर यहां पर स्टेट्मेंट में में दिया हुआ है तो अगर आपके प्रोटॉन न्यूक्लियस के अंदर है तो आफकोस आपका न्यूक्लियर वो तो बहुत स्ट्रॉंग होएगा एस कंपर्ड़ ग्रेविटेशनल फोर् स्ट्राइब कहीं ज़्यार स्ट्रॉंग होएगा इस कंपर्ड़ टो दनीविटैर फोर्स अप्शन धे अविक्सेश सी अमने माग कर दिया है ऑप्शन दी विशेश एइलेक्रो मैंटिक फोर्स बिट्वीं टू प्रोटोस मेझा ग्रेटर देन नुक्लियर फोर्स अटिं बिट्मिन देम अगेन यह स्टेटमेंट आपका ट्रू होएगा सो यहां ऑप्शन नमबर डी हम कहेंगे विकोज यहां कहें रहें मेभी इलेक्ट्रमागनिक फोर्स इस गेटर देन आपका नुकलियर फोर्स तो अगर उनका डिस्टेंस सिग्निफिकेंट है तो नुकलियर फ से जाधा हो जाएगा आपका एलेक्ट्रमागनिक फोर्स और रिपल्शन सॉप्शन नमबर इसके बी सी और डी वुट बी दा करेक्ट चॉइस